पेपर लीक, ये शब्द तो आपने अक्सर आप सुनते होंगे, पर ये शब्द आजकल राजस्थान में चर्चा का विषय बना हुआ है। हमने देखा कि जिस तरीके से एसआई भर्ती को लेकर पेपर लीक हुआ, उसको लेकर फिर बड़े नेता जो हैं, चाहे वो हनुमान बेनीवाल हो, चाहे Sachin Pilot हो, चाहे Kirodilal मीणा हो, उन्होंने आवाज़ उठाई। हनुमान बेनीवाल ने तो केंद्र सरकार को एक खत लिखा, उसमें कहा गया कि फिर से इसकी परीक्षा करवाई जाए, ये जिस तरीके से घोटाले हो रहे हैं उनको लेकर सरकार को ध्यान देना चाहिए। और Sachin Pilot ने भी इसको लेकर जंग छेड़ दी है। क्या है पूरी खबर बताऊंगा आपको विस्तार से। नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ है और आप देख रहे हैं samvad, भारत का भारत के लिए। राजस्थान की राजनीति को समझना तो सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि पॉलिटिक्स कैसे काम करती है। राजस्थान की राजनीति को समझने के लिए ये समझना ज़रूरी है कि ये एक कॉम्प्लेक्स मिक्स है रीजनल और नेशनल डायनेमिक्स का। यहाँ पर कुछ की पॉइंट्स हैं जो इसे समझने में मदद करेंगे। पेपर लीक का मामला, Sachin Pilot ने रिसेंट पॉलिटिकल स्टेज पर अपना ध्यान राजस्थान के पेपर लीक जो है मामला जो है उस पर रखा है। उन्होंने जो है जिस तरीके से कहा कि युवाओं के साथ जो अन्याय हो रहा है, आखिर वो कब तक चलेगा। राजस्थान में इसके पहले भी नीट पेपर लीक का मामला जब हुआ था तो हमने देखा था कि हनुमान बेनीवाल ने कहा था कि संसद से सड़क तक हम इसको लेकर आवाज़ उठाएंगे, पर युवाओं को न्याय दिलवा कर रहेंगे। उसके बाद एसआई भर्ती में पेपर लीक का मामला हुआ। रामू राम जिनकी गिरफ्तारी हुई, उनके ऊपर ये कहा गया कि वो एक हफ्ते पहले पेपर अपने घर लेके जाया करते थे, अपने बच्चों को देते थे और उसके बाद वो पेपर 5-5 लाख रुपए में बेचा जाता था। इस तरीके की धांधली राजस्थान में हो रही है। इसको लेकर तमाम अभी तक सरकार का कोई इस पर बयान नहीं आया है। वसुंधरा राजे ने संयम बनाने की अपील की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा, पर उसके बाद अगर युवाओं के साथ ये अन्याय हो रहा है तो संयम कब तक बनाया जाएगा। नीट पेपर लीक का मामला हुआ, उसके लिए आंदोलन किए गए, पर उस पर अभी कोई खास जो है निर्णय नहीं आया। उसके बाद एसआई भर्ती का मामला, कोई भी छात्र जब 10 साल 5 साल तैयारी करता है घर से दूर रहकर, और उसके साथ जब उसको ये पता चले कि हमने पेपर तो दे दिया पर वो पेपर पहले से ही लीक हो चुका था, ये सोचकर उन माताओं और जो पिता उनके जो गार्जियन उनके ऊपर क्या बीतती होगी, ये सोचना चाहिए सरकार को। इसको ये शब्द हैं, ये शब्द ठीक उसी तरीके से लिखे गए थे हनुमान बेनीवाल के द्वारा, जिस खत में जब केंद्र सरकार को उन्होंने खत भेजा और कहा कि इस पर सरकार को एक्शन लेना चाहिए। जब हम Sachin Pilot का भाषण सुनते हैं तो उन्होंने भी कहा कि सरकार इस पर चुप्पी साधे हुई है।
आखिर कब तक इस तरीके के मामले लगातार आते रहेंगे? और सिर्फ राजस्थान में ही नहीं, पूरे देश में पेपर लीक का मामला आए दिन सामने आता रहता है। अब देखने वाली बात होगी कि Sachin Pilot इस मुद्दे को लेकर आगे कहां तक जाते हैं, कितना आंदोलन होता है, कितनी आवाज़ें इसके समर्थन में आती हैं। खैर, इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइएगा और देखते रहिए samvad, भारत का भारत के लिए।